तो दोस्तों देखिए अभी सूरज भाई उठा रहे हैं इस पत्थर को और इस पत्थर के पीछे के कहानी यह कि जो पर्वतों की ठंडी हवाए सासों में अच्छी से वीडियो भी होना है तो आप और अब यहां पर होने वाला है तहल का जैब होले जैसंगर तो हले दोस्तों कैसाब सब लोग होप करतों कि सब अच्छेंगर अपने अपने घरों में मौस दे रहें तो एक बार फिर से वैलकम हो चुका है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल के व्लॉग में तो आजाए महा सीवरात्री और यह देख़े मेरे पिछे यह है हमारे गाओं का भोले नात्त का जो मंदीर है तो मेरे सारे यूटूब फैम vorला मेरे तरफ हे भोले नाथ अभी मंदीर से होके आचुका हूं मैं साथ में इस भाई और में जार के थे मंदीर और दोस्तों अभी बज रहे हैं सुछो के दस और अभी पूरा दिन बाग यह आगे क्या बनता है जिसे कि प्लान डिसाइड होता है फिर मिलते हम आप से तो दोस्तों फाइनली जो हमारा प् कि अँड़ी कि डिदा हुआ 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 है तो दोस्तो अभी अबु भाई और मैं आ रहे हैं यहां पर व्यूपॉइंट पर जोशिमत के और अभी सिवम और सुरज भाई जा रहे कर निचे पैडल बं तेल भरवाने के लिए और अभी आप यहां से चेक करें दोस्तों यहां से की पूरा जोशिमत कबार होता है यह और यह पिछे सारे संवां भाई अशार अप्डू अगभू अगभी आप रेफ की आप आप अपकी आप एलाही मेरा जी आए आए इलाही मेरा जी आए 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 तो दोस्तो फाइनल यहां पहुंच चुके है बला काओं काओं में यह देखिए यहां पे वाहिक बारखो चुकिया है वे रहे हमने सूरज भाई यह रहे हमारे पूरा गाउं इधर साइड और यह रहा से पूल और भी पूल से जाएंगे उपर गाउं में जटो मजा है नहीं मान रम्माई लोग ताली ओडाली रुद्रच देए हुआ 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 है दोस्तों फाइनलियम पहुच चुके हैं वह लगाओ गाओ में और यहां पर हैं मंदिर यहां दोस्तों और दोस्तों यहां पर जो यह फेमस मंदिर है तो इसकर आम है बिंदेश्वर मंदिर और अभी फटा-फट से चलते हैं मंदिर में फिर आपको कराते हैं मंदिर के दर्शन आइसाब फीड देगे दोस्तों तो दोस्तों यह है भाला गाओ का बिंदेश्वर मंदिर जै हो जै हो शंकरा बोरे नाथ शंकरा आदि देव शंकरा हे शिवाय शंकरा तेरे जाप के बिना भौरे नाथ शंकरा चले यह सास किस तरह हे शिवाय शंकरा मेरा कर्म तो ही जाने क्या बुरा है क्या भला तेरे रास्ते पे मैं तो आख मूंद के चला तेरी नाम की जोत ने सारा हर लिया तमस मेरा तो दोस्तों देखे अभी सूरज भाई उठा रहे हैं इस पत्थर को और इस पत्थर के पीछे के कहानी है कि जो भक्त होता है तो वही इस पत्थर को उठा पाता है बतलब कि जो असली श्रद्दा और भक्ति के साथ भगवान सीव की प्लूजा करता है जो भगवान सीव को मानता है वही इस पत्थर को उठा बाता है और कोई इस पत्थर इंहां उठा नोरा पर परदें करह कर शाया में यारा मेरा मेरा फ्या ni दोस्तों फाइनली मंदिर के दर्सन हो चुके हैं और जो पत्तर की विस्स बात mango थी वोय आपको पता चल चुकी है और पत्तर भी उठा दिया है यह रही यहाँ पे मंदिर और अभी हम जा रहे हैं आगे यह बाकि सेवं और सुरज भाई और यह लाभगो अभी हम चलते हैं परवतों की ठंडी हवाए सासों में बस जाए हाई रे सासों में बस जाए वादियों में फूल खिले जो कुशबू ये में काए जर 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 ने कीट सुनाएं पुत रहते हैं तो आप सब्सक्राइब कीज़ेगा इनके चाहिए ने जाए लाएं तो आप सब्सक्राइब कीज़ेगां इनके चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगां तो आप सब्सक्राइब कीज़ेगां इसके लिए बहुत बहुत धन्यवार और आभी हम चलते हैं फटाफटे बाकी लोग चले गए दोस्तों फाइनल ये अभी हम मंदिर से होके आचुके हैं फिर से में रोड पे और अब यहां पे होने माला है तहल का फुल पावार टांस होने माला है मोजे नाती की साधी हम तो नाचेंगे चलो फिर नाचते हम आचते हम पाइनल एक ळाचते हम तो नाचते हम कालिसी मुटाना ख़ुशने साधी हम पायंगे तोनी सुम गाडि तेरी हखना आगे यहां प nuclear आगा,प शब्सादार पीड़ी Зна ख accumulation पुंचुच इल ग confess तो दोस्तों अब पहला काउं से होके हम आ चुके हैं और अभी हम यहां पर आर खेदे स्प्रिंग वाटर है जो यहां पर ही यह हैं बाकी हमारे दोस्त तो इसी के साथ इस ब्लोग को यहीं पैयान करते हैं होप करता हूं कि आप यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी करें कमेंट करें दोस्तों के साथ सेयर करें मिलता हैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में तो अबता के लिए टेक क्यार एंड बाबाई